हलो फ्रेंद्स चै मातादी कैसे हैं आप सब दोस्तों बहुत ही खुबसूरत दिन है और ऐसे में जब हम बात करते हैं परेशानियों की तो दोस्तों मन उदास्ता हो जाता है कई बार हम बहुत सारे उपाई करते हैं सारे भगवान की पूझा पाट जो भी छोटे छोटे चमतकारी उपाई आदी बताये जाते हैं वो सभी हम करते हैं उसके बाद भी हमारे जीवन से परेशानियां दूर होने का नाम नहीं लेती है अक्सर कई बार मुझसे कमें बॉक्स में लोग पूछते हैं कि मैम हमने ये भी किया वो भी किया फिर भी हमारे प्रॉब्लम्स दूर नहीं हो रही है आपके उपाई फेल हो जाते हैं दोस्तों मैं सिर्फ जो वो ही बताती हूँ जो शास्त्रों में लिखा है दोस्तों अपने अपने कर्मा हमारे जीवन पर इफेक्ट करते हैं हम कैसे कर्म करते हैं कैसे लोगों को ट्रीट करते हैं और साथ ही साथ कई बार दिखा गया है दोस्तों कि इनसान कमाते कमाते भी परेशानियों से घिरा रहता है जिसकी वजह से उसके जीवन पर दरिद्र हो जाएं तो हम अपना जीवन खुद ही खुशाल बना सकते हैं दोस्तों अक्सर बात होती है माता लक्षमी जिन घरों में निवास करती है वहां पर धन धान्य कि कभी भी कमी नहीं रहती है धेरों पाए आपको रोज बताती हूं कि लक्षमी का निवास चाहते हैं तो यह लिए दोस्तों एक और चीज बहुत इंपोर्टेंट है और वो है अगर आपके घर में आप सौ बार लक्षमी पूजन कर लें लेकिन आपके घर में अगर साफ सफाई नहीं है आपके घर में आपस में फैमिली मेंबर्स में प्यार नहीं है तो दोस्तों आपके घर में लक् आगे का शिकार हो रहा है तो उसकी वज़ा वो खुद होता है क्योंकि उनके घरों में निवास करती है माता अलक्षमी जो कभी भी इनसान को आगे बढ़तने नहीं देती जितना कमाओ उतना कम लगता है और ऐसे घर वाले इनसान हमेशा समस्याओं से घीरे हुए ही नजर आत पर लड़ाई जगडा करना इस वज़य से दोस्तों लक्षमी माता धीरे धीरे कब घर से चली जाती है और अलक्षमी का घर में निवास होता है तो दोस्तों आज मैं आपको बता दू कि माता लक्षमी की पूजा से घर में सुख सम्रिद्धी और धन की वर्षा जहां होती ह वहीं पर अगर आप घर में प्यार अपना बना के रखेंगे, अगर अपने घर में साफ सफाई का निवास रखेंगे, तो दोस्तों कभी भी आपके घर में माता अलक्ष्मी का प्रवेश नहीं होगा। एक तरफ जहां माता लक्ष्मी की हम पूजा अर्चना करते हैं, उससे हमें धन की प्राप्ती होती है, इसके विपरीत अलक्ष्मी देवी, दरिद्रता और गरीबी की देवी मानी जाती है। हमेशा दरिद्रता बनी रहती है। मीठी चीज़ों का भोग पसंद है, जबकि अलक्ष्मी को खटी और मिर्ची वाली चीज़ों पसंद है। इसलिए दोस्तों आपके घर के बाहर आप नीमबू मिर्च क्यों लगाते हैं आपको पता है। क्योंकि अलक्ष्मी को खटी और मिर्ची वाली चीज़े पसंद हैं और घर के द्वार से उसे खा करके उस घर से दूर चली जाती है। दोस्तों आलक्ष्मी उनी घरों में प्रवेश करती है जहां पर गंदगी हो जहां पर हमेशा लोग जगडते रहते हों। माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना अगर आप करते भी हैं तो दोस्तों माता लक्ष्मी वहाँ ठहरती नहीं है और अलक्ष्मी देवी की पूजा न करने से भी गरीबी वहाँ पर प्रवेश कर जाती है। कारण दोनों को देबहन मानते हैं और मानिता ऐसी है कि देवी अलक्ष्मी का विवाहा उद्दालक नाम के मुनी से हुआ और जब मुनी देवी अलक्ष्मी को लेकर अपने आश्रम में आए तो वहाँ अलक्ष्मी देवी ने आश्रम में प्रवेश नहीं गया। मुनी ने जब इसकी वज़ा पूछी तो अलक्ष्मी देवी ने कहा था कि आश्रम बहुत ही साफ सुत्रा है और वो केवल ऐसे ही घर में रह सकती है जहां पर गंदगी हो, हमेशा लडाई जगड़े हो। दोस्तों जेश्था देवी यानी अलक्ष्मी देवी अशुब घटनाओ, गरीबी, दुख, कुरूप्ता की देवी है इनका किसी भी घर में वास उस घर के सर्वनाश की वज़ा बनता है इसलिए लोग उनकी पूझा अपने घर से दूर रखने के लिए करते हैं आज मैं आपको बताऊंगे दोस्तों कुछ ऐसे उपाए जिनको आप करके अलक्ष्मी को हमेशा के लिए आप अपने घर से दूर रख सकते हैं सबसे पहला उपाए तो अगर आप अपनी ऑफिस में दरिद्रता दूर करना चाते हैं या कोई आपकी दुकान है कोई भी कारे छेत्र है वहाँ पर रोज सुगे मोर पंक से अगर आप छाड़ा करते हैं तो माता अलक्ष्मी दूर हो जाती है दोस्तों घर या दुकान से अलक्ष्मी को दूर करने के लिए एक नीमबू और साथ मिर्च को मौली से बांद करके अपने मुख्य द्वार पर हमेशा टांग करके रखें इससे माना जाता है माता अलक्ष्मी द्वार से ही भोजन करके वापस चली जाती है दोस्तों पुराना कोई भी जूता हो उसे ले करके आप अपने घर की चछत पर टांग सकते हैं ऐसा करने से आपके घर पर किसी भी तरह की अगर नकरात्मक उर्चा होगी तो उससे आप गलत उर्चाओं से बचे रहते हैं दोस्तों एक काली हांडी ले करके उस पर आप सिंदूर की सहायता से एक राक्षस का चित्र बना ले और इस हांडी को कुछ इस तरह से लगा दें ताकि मुख्य द्वार पर वो दिखाई दे इस तरह से ये काली हांडी लगाने से भी चहरा उस पे राक्षस का बना करके लगाने से माना जाता है अलक्ष्मी घर से दूर रहती है दोस्तों अपने घर में देवी लक्ष्मी के बैठेवे स्वरूप का कमल की उपर माता लक्ष्मी का जो बैठावा स्वरूप है उसकी पूजा करनी चाहिए उसकी चाया चित्र लगानी चाहिए ऐसा करने से क्योंकि लक्ष्मी देवी चंचला है अगर आप खड़ी हुई दे लक्षमी की पूजा करने चाहिए इससे माता लक्षमी का उस घर में स्थाई निवास होता है दोस्तों दुकान के जब हम बात करते हैं किस प्रकार का चित्र अपने कार ये स्थल पे लगाना चाहिए लक्षमी माता का या मूर्ती आपको खड़े हुए गणेश जी लक्षमी और खड़े भी माता लक्षमी की चित्र लगाने चाहिए अपनी ओफिस में या कारी स्थल पे इससे माता लक्षमी आती जाती रहती है दोस्तों आप चाहें तो देवी लक्षमी पर 16 कमलगटे के दाने चढ़ा दे और फिर किसी लाल कपड़े में बांध करके इसे आप कर सकते हैं आप अगर अमावस्या पर जो भी हर अमावस्या को अपने घर को अच्छे से साफ सुतरा करना चाहिए और हर अमावस्या पर घर में जितना भी बचा हुआ कूड़ा है बेकार का सामान है उसे अपने घर से नश्ट कर देना चाहिए अगर अमावस्या के दिन आपके घर में विराजवान है वो सभी दूर होती है अलक्षमी आपके घर से दूर हो जाती है दोस्तों ये तो हुई बाते तोटकों की या उपायों की पर इसके साथ साथ आपको एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमेशा कर्म अच्छे करें किसी की भी बुराई या कभी भी आपको जीवन में सक्सेस नहीं मिलेगी दुख और दारिद्र आपके जीवन में सदावास करेंगे दोस्तों ये सभी जो पाय मैंने बताए है शास्त्रों में लिखे गए उपाय है और इनको अपना कर आप दारिद्रता और अधर्म को अपने घर और ओफिस से या दोस्तों उनसे इन वीडियो को जरूर शेयर करें क्योंकि हमें नहीं पता कौन सी वीडियो कब किसकी लाइव बदल दें लव यू आल फ्रेंड्स टेक केर जै माता दी और बंबं भुले नात की सब्सक्राइब करके रखे ताकि आप और मैं आने वाले वीडियो के थ्रू क प्लीज मुझे वीडियो के नीशे लिखे जरूर पूछ लें लव यू आल ठेक केर जै माता दी बंबं भुले नात की